बड़ी खबर आपको बता दें जंतर मंतर पर हुए भड़काउ नारेबादी मामले में 6 की गिरफतारी हो गई है इसमें पुलिस लगातार वीडियो फुटेश की तफ्तीश कर रही थी लोगों को पहचानने की कौन-कौन वो लोग थे जिन्नोंने भड़काउ बयान दिये थे जंतर मंतर के इस घरकाउ बयान मामले में लगतार पुलिस की भूमिका पर भी सवाल उठ रहे थे अब इस पूरे मामले में 6 की गिरफतारी हो चुकी है बीजेपी नेता अश्वनी उपाध्याय को भी गिरफतार किया गया है उनकी भी भूमे का सामने आ रही थी अश्वनी उपाध्याय समेथ छे लोगों की गिरफतारी हुई है दीपक सिंग और दीपक को भी गिरफतार किया गया है इनसे कल पूछताच की गई थी भड़का उबयान बादी मामले में अब 6 गिरफतारियां कुल रईवार को ये घटना हुई थी जंतर मंतर पर जब भारत चोड़ो आंदोलन की सारगिरा के मौके पर भारत जोड़ो आंदोलन जैसा कारक्रम आयोजित किया गया हेमानशु मिश्रा में सायोगी सकतवाम जानकारी के साथ जुड़ गये हैं हेमानशु जो छे लोग गिरफतार किये गये हैं उनकी भूमिका किस तरीके से सामने आई है समामले में हेमानशु आपको मेरी आवाज मिल रही है देखे दिल्ली पुलिस सबसे पहले जब डिटेंड की थी उसी के बाद लगातार पूश्टाच किया जा रहा था और ये समझने की कोशिस किया जा रहा था कि किसने सबसे पहले मीटिंग कहा पर जी जी निहा मुझे आपकी आवाज आ रही है निहा जब पुलिस ने इस मामले में छे लोगों को डिटेंड किया था निहा थीक है बोलिये मांशु आपकी आवाज आ रही है निहा पुलिस ने जब इन छे लोगों को एक एक करके डिटेंड किया था तो जब यहाँ पर पहुँचे थे अश्वनी उपाधिया तो उनका ये कहना था थाने पे जब वो पहुँचे थे सेव इंडिया फाउंडेशन के अंतरगत के पूरा कारेकरम किया था और उनके जाने के बाद ये नारे किसने लगाए ये पुलिस पता करे और उनके खिलाफ कारवाई करे लेकिन पुलिस ने इस मामले में पहले F.I.R. दर्च कर ली थी और अब एके करके पुलिस ने 6 लगाये वो नारे किस जगह पर लगाय도 और किसके संग्रक्ष्ण में ये नारे लगे तो ये सारी चीज़े है पुलिस का कहना की ये तफ्तीश अभी ये शुरुवाती कारवाई है। पुलिस की टीमें लगातार लगी हुई है। प्रक्रिया पूरी की गई है अब पुलिस का ये कहना है कि जो सिलसिलवार तरीके से है सारी चीजें इन्वेस्टिकेशन में रखी जाएगी कि पहली मीटिंग जब से हुई थी उससे ले करके जो नारे लगे थे उस घटना करम तक एक एक चीज पुलिस उसको समझने की कोशि करेगी ताकि ये समझ में आ सके कि किसने बुलाया था वो लड़के कौन थे कि संगठन से किन लोगों से वो जुड़े हुए है जी निया मांशू जो छे लोग गिरफतार हुए हैं उनके नाम पूरी तरीके से सामने आ चुके है या फिर सिर्फ अशुनी उपाध्याय का न इपक सिंग प्रीत इन सभी लोगों को गिरफतार किया है जिन छे लोगों से पुलिस पूछताच कर रही थी और इन सभी लोगों को पहले डिटेंड किया था पहले थाने बुला गया था इस्टेटमेंट दर्श किये गया उनके उसके बाद उनकी वेरिफाई किया गया कि वो लोग मौके पे मौझूद थे या नहीं थे कहीं से और इन लोगों ने कोई सोशल मीडिया पे मैसेज वाइरल किया था की नहीं किया था इन सारी चीजों को वेरिफाई किया गया लगातार रात भर पुलिस की टीम इस मामले पे कारवाई करती रही और उसके बाद पुल जो है यह समझने की कोशिस कर रही है कि जो नारे लगाए थे जिन लड़कों ने उस वक्त उसकी location क्या थी exact location क्या थी इसके मोबाईल में किन किन मोबाईल में जो यह वीडियो वाइरल हुए वो शूट हुआ था तो वो कॉन लोग है उस मोबाईल के भी पुलिस को फारेंसिक में लगी हुई है एक टीम यहां जो पूश्टाच कर रही है जो वरिष्ट अधिकारियों के देख रेक में चल रहा है जो थाने के अंदर आप देख रहे हैं कि यहां पर जो तमाम अधिकारियों की गाड़िया मौझूद है यहां पर दूसरी टीम यहां से अगर कोई इन्फॉर्मेशन मिल रही है जो पूशता चल रही है वो जो टीमें काम कर रही है जो फील्ड में है उनको भेजी जा रही है वो अगर किसी की पहचान हो पा रही है तो उसको तलाशने की कोशिस कर रहे हैं क्योंकि पुलिस ने हर उस लोगों की ग्रैब निकालने की कोशिस कि वीडियो's के अंदर से जिन्होंने नारे लगाए हैं तो वो कौन लोग है जब यहां पर अरफ्षोनिय अब बाध्या पहुंचे थे तो उन्होंने कहा था कि वो नहीं पहचानते उन्होंने अपने लोगों से उनकी पहचान करने की भी कोशिस की लेकिन पहचान नहीं हो सकी ये रात तीन बजे की बात है लेकिन उसके पार